तो अब मैंने कॉपी तो कर दिया बहुत सारी चीज़ों को, अभी मुझे इसका नामकरण भी सही से करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं जल्दी से जाऊँ इसके अंदर, तो अभी के लिए तो मैंने रुक का ही बनाया है, अभी मुझे नाइट और बिशप देना है, ठीक है। सो लेट्स सी, एक वाइट पॉन है, फिर वाइट वाइट है रुक, ओके वाइट नाइट है, ओके फिर वाइट रुक भी एक होना चाहिए था, सॉरी फॉर दैट, यहाँ तो यही रहना देना है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ white knight, okay then white knight के बाद हो जाएगा बिशप, तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिख दूंगा वाइट बिशप, और उसके बाद आ जाएगा क्वीन, और उसके बाद किंग, ठीक है। तो इतना ही चीज़ है, white bishop, white queen, white king, white king हो गया, वाइट क्वीन आ गया, ठीक है। अभी सारी चीज़ें हो गई है मेरे ख्याल से, मैं देख लेता हूँ कितने हो गए, वन टू थ्री, दे दो मिनट में ऐसे भी कर सकता हूँ कोड को अगर मुझे ऐसा करना है तो। तो ये वी एस कोड का बहुत ही सही से ये फीचर काम करता है, ठीक है। One two three four five and six, okay तो सिक्स चीज़ें आ गई है यहाँ पर, और मैं इसको एक्सपोर्ट कर सकता हूँ, right. Let me export it. लेकिन मुझे एक और चीज़ करनी पड़ेगी कि यहाँ पर सारे के सारे नाम चेंज करने पड़ेंगे। अगर रुक है तो मैं रुक ही बोलूँगा, और अगर नाइट है तो मुझे नाइट ही बोलना पड़ेगा, राइट, क्योंकि इमेजेस के नाम भी वैसा ही है इसलिए, ओके। और ये इमेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यार, ठीक है। You don't have to worry about anything. अभी मैं यहाँ पर क्वीन बोलूँगा और यहाँ पर मैं किंग रख देता हूँ, ठीक है, किंग डॉट पी एन जी। तो मैं जल्दी से यहाँ पर सारे के सारे फंक्शंस को एक्सपोर्ट कर देता हूँ। अभी मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा white bishop, white king, white queen. उससे फ़र्क नहीं पड़ता आप किस ऑर्डर में यहाँ पर एक्सपोर्ट कर रहे हो, इसी चीज़ से फ़र्क पड़ता है कि आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, राइट। किंग हो गया, क्वीन हो गया, बिशप, क्वीन, पॉन और queen. Okay so knight, okay knight रह गया शायद। So knight one two three four five, okay five चीज़ ही है, फिर भी मुझे और एक चीज़ रह गई है। रुक आ गया क्या? यस, रुक नहीं आया, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने लिस्ट कर दिया, ठीक है। अभी मुझे सेम चीज़ करनी है इसके लिए भी, ब्लैक के लिए भी। तो मैं जल्दी से इसको कॉपी करता हूँ, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच बार। अभी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ब्लैक बिशप, तो बिशप का स्पेलिंग मैं कॉपी करूँगा, पेस्ट कर दूंगा, बी कैपिटल है तो उसको स्मॉल कर दूंगा। Black pawn, so black king हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा किंग, यहाँ पर आ जाएगा ये क्वीन, और यहाँ पर हो जाएगा क्वीन।
और इसमें यहाँ पर हम लिख देते हैं रुक। तो मैं रुक को भी यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो ब्लैक पॉन हो गया, ब्लैक बिशप हो गई, पॉन पॉन तो वैसे एक बार आ गया है, तो किंग है, क्वीन है, और मेरे ख्याल से नाइट रह गया है। चलो नाइट को भी यहाँ पर हम लिख देते हैं, ओके। तो नाइट मैंने लिख दिया। अभी सारी चीज़ें मेरे ख्याल से कवर हो गई है। अगर कुछ रह गया है तो देख लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ओके, पाँच ही चीज़ है। एक चीज़ शायद बाकी है, मैं देखता हूँ कौन सी चीज़ है। बिशप आ ही गया भाई, बिशप भी आ गई। Okay okay, sorry sorry for that. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ओके, छः चीज़ आ गई है। अभी मुझे यहाँ पर सिर्फ नाम लिखना है भाई, bishop, black king, black queen. एक फंक्शन भी मैं बना सकता हूँ, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक फंक्शन से भी हो सकता है अगर आपको ट्राई करना है। अगर आपको इतने सारे फंक्शंस नहीं पसंद तो आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मेरे ख्याल से ये काफ़ी सही रहता है क्योंकि यार ये बहुत ही सेपरेशन ऑफ कंसर्न्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कोडिंग में जब भी आप करते हो। ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप एक फाइल में दो लाइन का कोड लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन वो सेपरेट होना चाहिए, वो जिस पर्पस के लिए बना है उस पर्पस को ही सर्व करना चाहिए, ठीक है। सो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कोडिंग में। जब आप बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करोगे तब आपको पता चलेगा, लेकिन छोटे प्रोजेक्ट्स में आपको अभी पता नहीं चलेगा। आपको लगेगा कि यार एक ही फाइल में रख दो, मैं एक ही फाइल में सारा का सारा कोड लिख सकता हूँ, इंडेक्स जेएस एक ही फाइल में बनाऊंगा और index dot H T M L में लिंक कर सकता हूँ, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है, लेकिन इससे क्या होगा कि सेपरेशन ऑफ कंसर्न नहीं रहेगा और बहुत ही ज़्यादा चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजिंग वाली हो जाएगी, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम आती है भाई, ठीक है, और मैंने ये फेस की है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हमें एक चीज़ एक ही चीज़ में नहीं करना चाहिए सारी चीज़ें जब हम करते होते हैं तब। Separation of concerns really matters, okay. इसलिए अभी मैं यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें इंपोर्ट कर सकता हूँ अगर करना चाहूँ तो। लेट मी सी, अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और देखूँ कि मैं कैसे इंपोर्ट कर सकता हूँ, तो इंपोर्ट इन nodejs या फिर import in E S six modules मुझे लिखना पड़ेगा। इंपोर्ट, ये बहुत ही स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंटेशन है वैसे ये एम डी एन वाली, इसलिए मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे आप यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। So impact my logger, okay, as logger from, तो आप ऐसे इंस्टॉल कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ लेट्स से कि मैं यहाँ पर लिखा हूँ import pawns from और वेल uh, से मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ pieces actually sorry for that from data slash oh sorry for that मुझे फिर से देखना पड़ेगा कि था क्या। ओके, तो हम ऐसे डिस्ट्रक्चरिंग करा रहे हैं इसका राइट सो हम स्टार भी कर सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि import all functions from JS file JS module मुझे देखना पड़ेगा कैसे। Import star as name from module name तो ऐसे भी हम कर सकते हैं ठीक है? सो, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ import star from piece as piece ये चलना चाहिए था लेकिन चल नहीं रहा ओके कोई ना कोई प्रॉब्लम है as expected import star as okay तो मुझे ऐसे करना चाहिए था import star as piece from this okay तो अगर मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और पीस को मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, पहले तो यहाँ पर कुछ एरर आनी है तो उसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। जहाँ भी मैंने ब्लैक पॉन यूज़ किया है let me see black pawn और वाइट पॉन तो मैं दोनों को ही निकाल देता हूँ। अभी के लिए मैं पीस डॉट ब्लैक पॉन तो आप देख सकते हो कि सारे के सारे फ़ंक्शंस ऐसे आ रहे हैं, ठीक है? तो मैं ब्लैक पॉन यूज़ करना चाहूँगा सो ब्लैक पॉन और यहाँ पर मैं लिख दूँगा पीस डॉट वाइट पॉन ठीक है? तो हम ऐसा कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। तो आप देखना सारी चीज़ें वैसे ही काम करेगी जैसे करनी चाहिए थी। अगर मैं कंसोल में जाता हूँ देर इज़ नो एरर भाई, ठीक है? बहुत सही है, कोई एरर नहीं है तो। ओके तो हम इस चीज़ को करके हमारा जो ट्वेल्व लाइन का कोड है, मान लो कि यहाँ पर ट्वेल्व फ़ंक्शन है इसके अंदर, ओके? तो अगर मैं ट्वेल्व लाइन में जो कोड लिख रहा हूँ, वो मैं सिर्फ़ एक लाइन में लिख सकता हूँ, राइट? उसके बाद मैं डॉट करके सारे के सारी चीज़ों को देख सकता हूँ। अगर मैं इस पीस को दिखाना चाहूँ आपको कि ये पीस है क्या एक्चुअली में तो आप देख सकते हो एक मॉड्यूल है और इसके अंदर सारे के सारे फ़ंक्शंस ही होंगे भाई, देख सकते हो बहुत सारे फ़ंक्शन है, राइट? तो ऐसे हम कर सकते हैं इस चीज़ को, ओके? नो प्रॉब्लम, अभी के लिए इसको साइड में रखते हैं। अभी मुझे क्या करना है, लेट्स से कि अभी मैं इस रुक को ए एट हो या फिर एच एट हो, तो मैं ब्लैक के रुक को रिटर्न करना चाहता हूँ। अभी वो मुझे लॉजिक लिखना है, बहुत ही सिंपल है जी, very simple. Let me okay see it, square square piece square ID, okay तो ये हो रहा है, ओके। इफ़ स्क्वायर, तो मेरे ख्याल से अभी काम करनी चाहिए थी चीज़ें, लेकिन मुझे डेटा में थोड़ा चेंज करना पड़ेगा मेरे ख्याल से। तो पीस रेंडर और उसके बाद डेटा में से आ रहा है, ओके let me सी। तो इनिट गेम में मुझे देखना पड़ेगा और स्क्वायर रॉ के अंदर ही मुझे देखना पड़ेगा, राइट। तो If divide by two equals to ये है तो हो सकता है राइट तो फॉर स्क्वायर और यहाँ पर आ रहा है ओके तो यार मैंने ब्लैक पॉन कहाँ पर यूज़ किया मुझे अभी पता नहीं चल रहा। Let me go to main JS और ब्लैक पॉन मैंने कहाँ पर यूज़ किया? तो मैंने इनिट गेम रेंडर के अंदर यूज़ किया शायद। पीस डॉट शायद उसी के अंदर मैंने यूज़ किया है तो मुझे यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा। Let me write it okay तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली आईडी का नाम लिख सकता हूँ। रेंडर ब्लैक रुक थोड़ी स्पेस दे देता हूँ, आपको सही से दिखे। तो कॉपी करूँगा, पेस्ट करूँगा और यहाँ पर आईडी को हम ऐसे करेंगे कंपेयर। ये हो सकता है और ऐसे करके हम दे सकते हैं, ये हो सकता है, ओके। तो मुझे ये दे दो, ओके। तो वो हो जाएगा ये रुक। तो मुझे ए एट वाला चाहिए या फिर एच एट वाला चाहिए, okay. Let let it let me write it, okay. H eight या फिर ए एट। अभी देखते हैं कि क्या आता है। If render black rook, oh sorry, तो यहाँ पर तो पॉन आ गया, ओके। मुझे फ़ंक्शन को कॉल करना चाहिए था रुक को। तो आप देख सकते हो कि अभी रुक आ रहा है, काफ़ी सही से आ रहा है, ओके। तो ये रुक हो गया। अभी मुझे नाइट अगर रेंडर करना है, कुछ नहीं करना है जी, इसको मैं कंट्रोल डी करूँगा, ब्लैक नाइट, यहाँ पर मैं कर दूँगा एच सेवन, सेवन नहीं होगा मेरे ख्याल से, क्या होगा, बी, ओके बी एट और sorry, so B eight A B C D E F G H I, okay, तो जी आएगा। अभी मैं यहाँ पर जी लिख दूंगा और यहाँ पर कर देता हूँ, क्या कर दूंगा भाई, बिशप कर देंगे, ब्लैक बिशप, ओके। अभी आप देख सकते हो ये रेंडर हो रहा है सही से। इसको मैं करते जा रहा हूँ दो बार, काफ़ी बार मैं कर सकता हूँ वैसे तो। सो अभी तीन बार मैं इसको कॉपी कर देता हूँ, ओके। तो ओके, ये कॉपी तो हो गया। वैसे मुझे बिशप नहीं करना था, सॉरी, यहाँ पर मुझे नाइट करना था, ओके। तो कुछ प्रॉब्लम आ रही है, शायद मैंने काफ़ी बार कोड लिख दिया है इसलिए, कोई बात नहीं, वो हम फिक्स कर देंगे। बिशप मुझे रेंडर करना है, कब रेंडर करना है भाई बिशप वाला, तो जब सी सी एट पे आए या फिर एफ एट पे आए तब, ओके। सो सी एट और एफ एट, ओके, तो बिशप तभी रेंडर करानी थी, ओके, कोई बात नहीं। अभी मुझे किंग और क्वीन दोनों का ही लॉजिक चाहिए, तो डी एट तो किंग, क्वीन सॉरी, तो let me see if डी एट तो आ जाएगा अपना किंग। नहीं भाई किंग नहीं, क्वीन आएगा, क्वीन, ठीक है। तो ऐसा आएगा। और किंग का लॉजिक हम लिखेंगे A B C D E, E eight, okay. तो ई एट पे आ जाएगा अपना किंग, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा है जो भी मैंने लिखा वो। और यहाँ पर मुझे लिखना चाहिए था किंग। तो मेरे ख्याल से सारी चीज़ें वैसे ही दिख रही है जैसे यहाँ पर दिख रही थी। Okay, if I go to first move, तो फर्स्ट मूव में मुझे सारा दिखा रहा है कि कैसे आ रहा है। इसको स्ट्रेट स्ट्रेट ट्रैकर बोलते हैं। मान लो कि मैं अगर पहला मूव करता हूँ तो क्या होगा क्या नहीं होगा, ये सारी चीज़ें ये बताता है, ठीक है। वैसे मैं इसको रख सकता हूँ अगर मुझे रखना है तो, लेकिन वो हम आगे देखेंगे कि हमें रखते हैं या नहीं रखते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए तो सारा चीज़ें हो गया है। ओके ग्रेट। अभी मैं क्या करूँगा कि सेम चीज़ ब्लैक के लिए मैंने की, वही चीज़ मुझे वाइट के लिए करनी है। तो let's copy it for five time. एक हो गया, अभी दो तीन चार पाँच छः, ओके तो छः बार हो गया है। अभी मैं इसको कर सकता हूँ डॉट I D, I D से कर सकता हूँ। अभी हम देखते हैं डायरेक्टली पहले किंग पे फोकस करते हैं, तो डी वन, तो हम सॉरी क्वीन पे फोकस करते हैं। So it's going to be queen, right, white queen हो जाएगी। हम्म फिर uh, इसको मैं कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी देखते हैं। ओ सॉरी फॉर दैट, कोई बात नहीं। अभी तो डी वन तो हो गया अपना, ओके डी वन हो गया है। अभी let's say A B C D और ई वन है, then we are going to say कि भाई वाइट क्वीन नहीं, यस वाइट किंग दे दे, तो वो हो जाएगा, ठीक है। इसको मुझे ऐसा करना पड़ेगा। ओके तो ये काफ़ी सही से आ रहा है। अभी मुझे रुक का लॉजिक में लिख देता हूँ, वाइट रुक। रुक में कौन सी चीज़ आएगी भाई, ए वन और एच वन। ओके तो बहुत ही सिंपल है, ए वन एच वन, इसका ही कॉपी कर देता हूँ मैं जल्दी से और किंग के नीचे पेस्ट कर देता हूँ। अरे यार कॉपी पेस्ट क्यों नहीं हो रहा भाई, ब्लैक रुक, ओके तो वाइट ऑन किंग, ओके तो यहाँ पर मैं जल्दी से पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और वो हो जाएगा एच वन में और ए वन में अगर है तो मैं यहाँ पर कर दूँगा वाइट रुक, ओके तो अभी आप देख सकते हो कि वाइट रुक सही से आ रहा है। देन और एक चीज़ है, ब्लैक रुक है, ब्लैक नाइट है, तो इसको मैं कॉपी कर सकता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। मुझे सिर्फ यहाँ पर वन डालना है, ठीक है, जहाँ पर भी मैं ये डाल रहा हूँ मुझे वही डालना था और, और मुझे यहाँ पर लिखना था black knight, sorry black white knight. Okay, तो वाइट नाइट सही से आ रहा है। ओके, अभी सिर्फ एक ही चीज़ बाकी है जो कि है बिशप। तो बिशप के लिए हम क्या करेंगे, बिशप का स्क्वायर कौन सा आएगा, सी और एफ। ओके, तो सी एफ वाइट बिशप, और हो गया है अपना काम, ठीक है। तो अपना काम सही से हो गया है। अभी एक चीज़ मुझे करनी पड़ेगी, कमेंटिंग मैं ढंग से देख लेता हूँ। यहाँ पर क्वीन आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा किंग, यहाँ पर रुक है, यहाँ पर रुक तो है ही भाई, फिर नाइट है तो नाइट है, और यहाँ पर आ जाएगा बिशप। ओके, ये सारी चीज़ें आ गई है वैसे, और काम भी कर रही है। आप देख सकते हो कि सारा का सारा आ, जो भी हमने लॉजिक लिखा है उससे ये रेंडर हो गया है, राइट। तो हमारा जो Chess बोर्ड है वो इनिशियल पोजीशन होती है Chess की, वो रेडी है, राइट। अभी हम चल सकते हैं डायनेमिक, इसको डायनेमिक बनाने में, ठीक है। अभी ये हर बार काम करेगा, ओके। और मैं एक बात बता दूँ आपको कि ये जो फंक्शन, फंक्शन है ना इनिट गेम रेंडर, यहाँ पर मैंने कमेंट लिखी है, ध्यान से पढ़ना ये कमेंट, दो बार पढ़ना भाई अगर समझ नहीं आती तो। Use when you want to render board for first time when game start. तो जब गेम स्टार्ट होती है, जब भी गेम स्टार्ट होती है तब ये फंक्शन कॉल होगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली कॉल होगा। वो मैंने यहाँ पर सेट करा के रखा है तो वो ऑटोमेटिकली ही भाई कॉल हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको पता चल गया होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें कॉल हो गई है। अभी एक चीज़ है कि यूआई, ओके, मतलब जब भी यूआई में कोई चेंज आता है, लेट्स से ये पूरा का पूरा बोर्ड है, पूरा का पूरा बोर्ड है, ठीक है, तो इसके अंदर जब भी चेंज आता है तब मुझे कहीं ना कहीं इसको लिसन करना पड़ेगा, ओके। अभी मैं हर एक स्क्वायर के ऊपर रख सकता हूँ। अगर मुझे इवेंट लिसनर रखना है, लेट्स से कि मैं इवेंट लिसनर रखना चाहता हूँ, तो मैं हर एक स्क्वायर के ऊपर भी रख, रख सकता हूँ, लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना भाई, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं पूरे के पूरे बोर्ड पे ही रख दूंगा, एक ही बार रखूंगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग आ, देख सकते हो, ठीक है, इवेंट लिसनर। अभी के लिए मैं इस पर अगर क्लिक करूँ, लेट्स सी ये रहा, ओके। तो इस पे जो मेन एलिमेंट है रूट वाला, उस पे उसके ऊपर मैं डायरेक्टली इवेंट लिसनर रख सकता हूँ, okay. So let me just let me write event listener, okay, वो मैं रख सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर कोई लॉजिक नहीं लिखूंगा, ओके, मैं दूसरी फाइल इसमें ही लिखूंगा। So let me create a new folder जिसका नाम होगा इवेंट्स। ओके, अभी के लिए मैं इवेंट्स ही रखता हूँ और इवेंट्स बहुत सारी होगी और यही मेन पार्ट है Chess गेम का। ये अभी तक मैंने बनाया वो तो बहुत ही आसान था, ठीक है। ये आप static H T M L C S S से भी बना सकते हो लिख लिख के, ये बहुत आसान था, लेकिन फिर भी मैंने आपको मेंटल मॉडल समझाते हुए बनाया, ठीक है। आपको समझाते गया मैं क्या क्या मैं बना रहा हूँ और उसके बाद मैंने बनाया, तो आपको एटलीस्ट समझ में आए, ठीक है। अभी इवेंट्स के अंदर मैं जल्दी से एक फाइल बना देता हूँ, मेन या फिर event dot J S, okay, event dot J S में बना देता हूँ, या फिर ग्लोबल इवेंट, ग्लोबल इवेंट का जो भी फंक्शन रहेगा वो इसके अंदर ही रहेगा, ठीक है। तो मैं जल्दी से एक्सपोर्ट कर देता हूँ एक फंक्शन। पहले मैं एक फंक्शन बना देता हूँ, global event, this is very important function. और ये फंक्शन हम एक ही बार एग्जीक्यूट करेंगे जब गेम स्टार्ट होगी तब। मैं आपको पूरा लॉजिक समझाऊंगा इसका क्या है क्या नहीं है, लेकिन अभी के लिए मुझे इस रूट के ऊपर, ये रूट आपको दिख रहा है, इसके ऊपर एक इवेंट लिसनर डालना है और कुछ, और कुछ मेरा मकसद नहीं है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि हम रूट ड्यू को यहाँ से भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, राइट। तो मैं यहाँ भी एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, मतलब यहाँ भी यूज़ कर रहा हूँ और मुझे यहाँ पर भी यूज़ करना है। तो मैं एक नया फाइल बना सकता हूँ या फिर मैं नया फोल्डर ही बना सकता हूँ हेल्पर करके, ओके। मैं, आप देखो यार, मैंने काफ़ी सारे फोल्डर बना दिए, ठीक है। मुझे जबकि दो ही तीन ही फाइल की ज़रूरत थी, index H T M L, index dot J S और, अ, css. वैसे सच बोलूँ मुझे तीन फाइल की भी ज़रूरत नहीं है, मैं एक ही फाइल में सारा का सारा, अ, मिक्स लिख सकता था, लेकिन वो बहुत ही, अ, वो हो जाएगा, ज़्यादा ही, अ, क्या बोलते हैं, अ, ख़राब अप्रोच हो जाएगा, क्योंकि उसमें क्या होगा कि सारी की सारी चीज़ें एक ही फाइल के अंदर आ जाएगी, तो वो मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अभी हेल्पर के अंदर मैं इस कांस्टेंट को भी डाल सकता हूँ, राइट, और उसको एक्सपोर्ट करा के यहाँ पर इंपोर्ट करा सकता हूँ। ऐसे, ऐसी चीज़ें मुझे क्यों करनी चाहिए, इसके लिए मुझे नहीं करनी चाहिए या फिर करनी चाहिए? वैसे मुझे करनी चाहिए ये चीज़ें, क्योंकि ये चीज़ें बहुत काम आएगी जब भी आपका प्रोजेक्ट ग्रो करता है तब, ठीक है। और अभी मुझे पता नहीं है कि प्रोजेक्ट कितना कॉम्प्लेक्स होने वाला है, ठीक है, तो इसलिए अभी सेफ साइड में हम रहते हैं और एक आर्किटेक्चर को, एक स्ट्रक्चर को, एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए प्रोजेक्ट बनाते हैं, ठीक है। तो हेल्पर के अंदर मैं जल्दी से कांस्टेंट लिख सकता हूँ, कांस्टेंट फाइल का नाम लिख देता हूँ कॉन्स्टेंट्स डॉट जे एस, ओके। और इसके अंदर सारे के सारे कांस्टेंट हो गए जो भी हम यूज़ करते हैं, ठीक है। So let me write the constant that we are using. Main के अंदर एक कांस्टेंट है, इसको हटा के यहाँ पर रख देता हूँ कांस्टेंट, और एक्सपोर्ट।
root div okay तो रूट डिव कांस्टेंट है ये। तो वो मैं यहाँ पर इंपोर्ट करा सकता हूँ। और यहाँ पे ये मुझे इंपोर्ट कराना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर रूट डिव नहीं है। अगर मैं इसको सेव करके जाऊँगा तो अब देख सकते हो कि पूरा का पूरा गेम ही ब्रेक हो हो चुका है और मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा, राइट? तो इसलिए इसलिए मुझे इंपोर्ट तो कराना ही पड़ेगा। Import root div from this, okay. अभी सारी चीज़ें वैसे ही काम करेगी। इसको मैं कॉपी करूँगा और अभी के लिए हम इसको बंद करते हैं और यहाँ पर इंपोर्ट करा सकता हूँ। तो आप देख सकते हो आ रहा है। रूट डिव के ऊपर मैं इवेंट लिसनर लगा दूंगा, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं कैसे हम लगाते हैं। तो root div dot add event listener, उस पर जब भी क्लिक होता है तब इवेंट लिसनर आएगा। और वैसे सच बोलूँ तो यहाँ पर एक फंक्शन आना चाहिए था और यहाँ पर ऐसे आना चाहिए था, राइट। तो यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट मिलता है हमें। हर बार अगर मैं कोई इवेंट देखता हूँ तो उसका मुझे ऑब्जेक्ट मिलता है। जब भी क्लिक इवेंट आती है, कोई भी इवेंट आती है, ठीक है, उसमें बहुत सारी इवेंट होती है। अगर मैं आपको ऑप्शंस बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारी की सारी इवेंट के टाइप है, ओके। और इसके अंदर होगा क्लिक, मैं आपको बता सकता हूँ अगर आपको देखना है तो ए बी सी डी और सी पे आप देख सकते हो यहाँ पर क्लिक है, चेंज है, ठीक है, can play through it, cancel है, ब्लर है, बहुत सारी इवेंट्स है भाई, बहुत सारी, ओके। सारे के सारे ब्राउजर्स सारी की सारी इवेंट सपोर्ट नहीं करते, कुछ ही इवेंट सपोर्ट करते हैं। बहुत मोस्ट पॉपुलर जो भी होता है, मोस्ट पॉपुलर इवेंट्स वही सपोर्ट करते हैं, ओके। और क्लिक एक सबसे जानी मानी इवेंट है, मतलब मोस्ट यूज इवेंट है, ठीक है, क्लिक तो। तो इसको मैं करता हूँ और जैसे ही क्लिक होता है तब मुझे एक इवेंट का ऑब्जेक्ट मिलता है। अभी मैं आपको कंसोल डॉट लॉग करके बताता हूँ इस ऑब्जेक्ट के अंदर होगा क्या, ओके। तो लेट मी शो यू. वैसे दूसरी कोई चीज़ें काम नहीं कर रही है, लेकिन मुझे इसको एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। सो एक्सपोर्ट ग्लोबल ऐसे मैं लिख सकता हूँ, सिंपल ग्लोबल ऐसे हो जाएगा। और मुझे यहाँ पर से इंपोर्ट करना है ग्लोबल इवेंट, ओके। और मैं कॉल कराऊंगा इसको एक ही बार जब ये हो जाएगा रेडी, ओके। ऐड क्लिक, अभी मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ इसके ऊपर तो आप देख सकते हो मुझे इवेंट मिल गई है। अभी एक चीज़ आपने ध्यान से देखी होगी तो ये कर्सर चेंज हो रहा है, राइट, क्योंकि यहाँ पर हैंड पिकिंग का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही मैं पीस पे होवर करता हूँ, लेट्स से कि यहाँ पर प्लेन है, तो जैसे मैं यहाँ पर होवर करता हूँ तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन जैसे ही मैं पीस पे होवर करता हूँ तो इसका सिंबल हैंड में आ जा रहा है, राइट। तो वो भी मैं कर सकता हूँ, लेकिन अभी के लिए हम आ, रहने देते हैं, ओके, अभी के लिए हम रहने देते हैं, okay. So root div add event listener वैसे मैं कर सकता हूँ, अगर मैं देखूँ होवर एम डी एन, बहुत ईजी होगा मेरे ख्याल से। ये बस इतना ही इफेक्ट हमें डालना है अभी के लिए।
शायद मुझे लिखना चाहिए था hover hand C S S hand effect मुझे चाहिए। तो कर्सर प्रॉपर्टी जो होती है, कर्सर प्रॉपर्टी की बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, राइट। तो कर्सर एलियास है, ऑल स्क्रॉल सेल है, बहुत सारी चीज़ें वैसे इसके अंदर। तो मैं हैंड रख सकता हूँ। अभी मैं हैंड कैसे रखूँगा मैं देखता हूँ। तो आ ये रहा, ओके। तो ग्रैब वाला अगर है तो हैंड हो सकता है, ठीक है। तो मैं देखता हूँ और css में मुझे जाना पड़ेगा, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। तो स्टाइल्स में जाऊँगा index dot H T M L के अंदर, और यहाँ पर पीस है, पीस करके, या फिर नहीं है, पीस कहाँ पर है भाई, ओके। तो यहाँ पर कर्सर में रखूँगा ग्रैब, तो आप ध्यान से देखना क्या आ रहा है। तो ऐसा सिंबल आ रहा है, राइट। तो ऐसा करके सिंबल आ जा रहा है, लेकिन मैं ग्रैब नहीं, अभी के लिए पॉइंटर रख देता हूँ, वही सही रहेगा, क्योंकि इसमें तो एक्चुअली, ओ, इसको बंद कर दे देता हूँ, इसमें ग्रैब होता है, ठीक है। इसमें ऐसे आप पकड़ के आप ऐसा कर सकते हो इसको, इसमें ग्रैब होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ग्रैब नहीं होता, तो इसलिए अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो भी काफ़ी सही लगता है, ठीक है। कोई बात नहीं, ये तो छोटी सी इफेक्ट थी, इसमें कोई रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है हमें, ओके।